नमस्कार मित्रों, 6 नवंबर 2024 की तारीख दुनिया में ऐतिहासिक हो जाएगी ऐसा किसी ने नहीं सोचा था। क्या खास हुआ इस तारीख को? तो भाई बिटकॉइन की कीमत ने पिचहत्तर हज़ार डॉलर को क्रॉस किया, नया ऑल टाइम हाई बनाया। ऐसा क्यों हुआ? तो भाई अमेरिका में चुनाव हुआ और नतीजे आए। अब इससे हमको क्या फ़र्क पड़ेगा, पाई के पायनियरों को क्या फ़र्क पड़ेगा, भारत को क्या फ़र्क पड़ेगा, वो जानने का प्रयास करेंगे इस वीडियो में। Welcome. अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव में मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप जीत गए हैं। वे अमेरिका के अगले प्रेसिडेंट होंगे। देखिए, चुनाव तो अमेरिका में हो रहा था, परंतु यूं कहो मानसिक वोट पूरी दुनिया के क्रिप्टो इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोगों ने दिया है। अपने वॉलेट में एक रुपये का भी क्रिप्टो रखने वाले हर उस इंसान ने अपने मन ही मन में क्रिप्टो के सुनहरे भविष्य के निर्माण के लिए मिस्टर ट्रंप जी को जिताने के लिए विश्वास का वोट दिया है। आप भी यही चाहते थे, है ना? बोले तो क्रिप्टो को समर्थन देने वाला व्यक्ति ही उस महासत्ता की डोर संभाले, ऐसी इच्छा सबकॉन्शियस माइंड में रही होगी। इसी प्रकार पूरी दुनिया चाहती थी कि क्रिप्टो को सपोर्ट करने वाले मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप जी अमेरिका का ये चुनाव जीते, तो लो जीत गए। एक तरफ ब्रिक्स संगठन के देशों ने दुनिया में अमेरिका के डॉलर का प्रभाव कम करने के लिए ब्रिक्स पे नाम की सिस्टम बनाई है और उसका उपयोग भी शुरू कर दिया है। उस वक्त के दौरान इस तरफ अमेरिका विश्व में युद्ध कर रहे देशों को मदद करके अपने डॉलर को मजबूत करने की कोशिश कर रहा था, परंतु अमेरिका की प्रजा ये चाहती थी कि भाई अपने देश में बेरोजगारी जैसी कई समस्याएं हैं तो दूसरे देशों पर डॉलर लुटाने से पहले खुद के घर में सपोर्ट करना चाहिए। ट्रंप जी ने इस विषय पर भाषण भी किए थे। पिछले कुछ महीनों से ऐसा देखने को मिला था कि अमेरिका का मीडिया और टीवी पर कुछ इंटरव्यूज डोनाल्ड ट्रंप जी के विचारों के विरुद्ध में था। ज़्यादातर सभी बड़े लोग ट्रंप जी का समर्थन नहीं कर रहे थे, उन पर जानलेवा हमला भी हुआ था। यहाँ इस बार ट्रंप जी के साथ उनके समर्थन में एक बड़े दिग्गज खड़े हुए उनका सपोर्ट करते हुए दिखाई दे रहे थे। उनका भी प्रभाव बहुत जबरदस्त रहा। वो थे mister Elon Musk. Mister Elon Musk ji तो पहले से क्रिप्टो का समर्थन खुले आम कर चुके हैं। अमेरिका के चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप जी के साथ ELON MUSK की जोड़ी ने एक कमाल सा कर दिया है। दूसरा एक गणित भी देख लेते हैं। अमेरिका में जितने यंग पीपल, युवा वोटर्स हैं, उसमें से तकरीबन चालीस परसेंट क्रिप्टो के निवेशक हैं। वो चाहते हैं कि डॉलर को मजबूत करने के लिए क्रिप्टो का सहारा लेना जरूरी है, न कि डॉलर को युद्ध में लुटाना। इसलिए वो सभी मिस्टर ट्रंप को समर्थन देंगे, वो साफ दिखाई देता था। इस तरफ मिस्टर ELON MUSK जी ने सोशल मीडिया पर ट्रंप जी का प्रचार करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ी थी। एलन जी लगातार डोनाल्ड ट्रंप के समर्थन में प्रचार और पोस्ट करते रहे। तो इस प्रकार सोच सकते हैं कि सोशल मीडिया और क्रिप्टो चुनाव में अपना मजबूत रोल निभा सकते हैं। अब प्रजा को पुराने जमाने के वादों से, पुराने जमाने के सपने दिखाकर, मतलब वही घिसे पिटे विकास के विचारों से जीता नहीं जा सकता। इस बार सही मायने में क्रिप्टो शब्द का उपयोग राजनीति के लिए हुआ, चुनाव जीतने के लिए हुआ, देश का राजा बनने के लिए हुआ। ये है क्रिप्टो शब्द की ताकत। एक बार तो ऐसा लगता है जैसे वेब 3.0 के क्रिप्टो को सही तरह से पहचानने वाले लोगों ने क्रिप्टो को अपने जीवन में समाने के लिए अपने वोटिंग अधिकार का सही तरीके से उपयोग किया है।
जीतने के बाद अपने किए हुए वादों के मुताबिक अब अमेरिका के प्रेसिडेंट क्रिप्टो को सपोर्ट करेंगे या नहीं, वो स्पष्ट रूप से दिखाई देगा। अब अमेरिका में क्रिप्टो का रेगुलेशन, क्रिप्टो के कायदे कानून डिटेल में बनने की उम्मीद है। हम सब ने पिछले साल बिटकॉइन का ईटीएफ लॉन्च होते हुए देखा था, उसके बाद इथेरियम का भी आया, आगे सोलाना और दूसरे क्रिप्टो का भी ईटीएफ आ सकता है। पाई चला तो भविष्य में पाई का भी ईटीएफ देखने को मिल सकता है। इसका मतलब यूँ समझो, कुछ बड़ी कंपनियां म्यूचुअल फंड की तरह लोगों का पैसा सिलेक्टेड क्रिप्टो में भी इन्वेस्ट करें, ऐसा होने की संभावना बढ़ गई है। क्रिप्टो इंडेक्स फंड्स बड़े पैमाने पर देखने को मिल सकते हैं। देखिए, रशिया या चाइना जैसे बड़े देशों में इसका असर न भी देखने को मिले, परंतु छोटे और विकसित देशों में क्रिप्टो विश्व के बड़े दरवाजे खुल जाएंगे। रिटेल मार्केट की धमाकेदार एंट्री क्रिप्टो में देखने को मिल सकती है। रिटेलर यानी छोटे इन्वेस्टर्स अपना पैसा म्यूचुअल फंड की तरह रेगुलर ऐसे क्रिप्टो फंड्स में लगाएंगे, जिससे दुनिया के फाइनेंस समुद्रों में क्रिप्टो की बड़ी लहर उठेगी। क्रिप्टो से घृणा करके क्रिप्टो को दुश्मन मानने वाले देश या नेता ज़्यादा समय तक इस आंधी में अब टिक नहीं पाएंगे, परंतु ये सब होने में थोड़ा समय जरूर लगेगा। देखिए, अभी आप जहाँ रहते हैं वहाँ ऐसा कुछ महसूस न हो, संपूर्ण शांति लगे, परंतु इतिहास एक दिन में थोड़ी बनता है। आपके वहाँ आपके देश में क्रिप्टो की लहर आने में विलंब जरूर हो सकता है, परंतु क्रिप्टो बिल्कुल आएगा ही नहीं, ऐसा नहीं होगा। ट्रंप जी के एक भाषण में सुना गया कि अमेरिका की इतिहास में यह सबसे बड़ी आर्थिक वापसी हुई है। इकोनॉमिक कमबैक, ये शब्द किस संदर्भ में प्रयोग हुआ, ये आने वाला समय जरूर दिखाएगा। अब देखते हैं pi network का क्या होगा। ट्रंप और मस्क की जोड़ी चलाएंगे क्रिप्टो की घोड़ी, एक टेक्नोलॉजी का बादशाह और दूसरा अमेरिका का राजा। सोचिए क्या नहीं हो सकता। मस्क जी का पाई फोन शायद pi network जैसे क्रिप्टो का इंतजार कर रहा है। जिस प्रकार सोलाना का मोबाइल फोन आने वाला है, भविष्य में पाई का भी फोन आए जिसमें पाई इकोसिस्टम की डी एप्स और पाई का वॉलेट पहले से ही इंटीग्रेटेड हो, जिसमें सभी देश की करेंसी को पाई में और पाई को फिएट करेंसी में कन्वर्ट कर सकें। ऑनलाइन शॉपिंग के लिए अमेजॉन जैसी ऐप में पाई से सीधा पेमेंट हो, ऐसा तो पाई बनाने वाले डॉक्टर निकोलस जी खुद ने कहा था। उसके लिए रिटेल मार्केट में पाई के ट्रांजैक्शन का टेस्टिंग करने हेतु pifest लाया गया हो। लोगों के मन में पहले पाई को एक करेंसी का दर्जा देना बहुत जरूरी है। उसके बिना सीधा पाई का फोन लॉन्च करने से कोई फायदा नहीं होगा। कौन उसका उपयोग करेगा? सब कुछ धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप होता है तो ही सफलता प्राप्त होती है। इसलिए शांति से पाई को उसका काम करने दें। कीमत के बारे में शुरुआत में ज़्यादा उम्मीदें रखने से आवेश में आकर गलत निर्णय ले सकते हैं, जिससे फ्यूचर में नुकसान होने की संभावना होगी। pi network में अभी pifest का समापन हुआ है। साउथ एशिया में, अफ्रीका में और यूरोप में पाई के आइकन ज़्यादा दिखते हैं, अमेरिका में और रशिया में कम दिखते हैं, परंतु लगता है लोकल मार्केट में धीरे धीरे ही सही पाई चलता रहेगा। पाई के इकोसिस्टम में अभी भी बहुत सारी ऐप्स आना बाकी है, डेवलपर्स कम पड़ रहे हैं। जितनी मिनी ऐप्स टेलीग्राम में देखी गई उतनी अभी पाई में नहीं है, तो लगता है टाइम तो लगेगा, परंतु फिर भी अमेरिकी चुनाव का पॉजिटिव इफेक्ट क्रिप्टो इंडस्ट्री पर देखने को मिलता है, तो इस दिसंबर तक पाई का ओपन नेटवर्क होने की संभावना ज़्यादा है। ओपन नेटवर्क में ही देखने को मिलेगा कि पाई की इकोसिस्टम में कौन सी ऐप्स तैयार है जिसमें पाई का ट्रांजैक्शन होगा। ये हम अपने एंगल से देखते हैं, आपका दृष्टिकोण अलग हो सकता है। कमेंट जरूर करें कि डोनाल्ड ट्रंप के राष्ट्रपति बनने से आपको क्रिप्टो से क्या लाभ हो सकता है। कुछ बड़े बदलाव की बात करें तो इसका सकारात्मक प्रभाव देखने को मिल सकता है। ट्रंप जी पहले से ही क्रिप्टो फ्रेंडली नीतियों के समर्थक रहे हैं। उनके फिर से सत्ता में आने से उम्मीद है कि क्रिप्टो उद्योग को और अधिक अनुकूल नियमन मिलेगा, जिससे कई नई कंपनियों का उदय और क्रिप्टो मुद्राओं की व्यापक स्वीकृति बढ़ सकती है।
मिस्टर ट्रंप जी की जीत के बाद क्रिप्टो बाजारों में थोड़े समय की तेजी देखी जा सकती है, क्योंकि निवेशक क्रिप्टो फ्रेंडली नीतियों की उम्मीद में निवेश कर सकते हैं। कुछ और इफेक्ट के बारे में कहें तो आगे बताया उस प्रकार नियामक स्पष्टता देखने को मिलेगी। मतलब अमेरिका में क्रिप्टो मुद्राओं के लिए स्पष्ट नियम और कानून होने से वैश्विक स्तर पर क्रिप्टो उद्योग की विश्वसनीयता बढ़ सकती है। डॉलर की स्थिति की बात करें तो अभी अमेरिकी डॉलर जो ग्लोबल करेंसी किंग बनकर बैठा है, उस पर, उसके साम्राज्य पर क्रिप्टो करेंसी का प्रभाव जरूर पड़ेगा। ट्रंप जी ने अपने भाषण में युद्ध को समाप्त करवाने की भी बात की थी, क्योंकि वैश्विक स्तर पर जियोपॉलिटिकल टेंशन भी क्रिप्टो बाजार को प्रभावित कर सकता है। युद्ध समाप्त होने से क्रिप्टो में तेजी आएगी और Pi network ओपन मेननेट का तीसरा लक्ष्य यही है कि दुनिया में शांतिपूर्ण माहौल रहा तो पाई को जरूर लॉन्च किया जाएगा। इस प्रकार अमेरिका के चुनाव के परिणाम क्रिप्टो उद्योग के भविष्य को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। भारत को फायदा होगा क्योंकि भारत के प्राइम मिनिस्टर और मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप जी एक अच्छे दोस्त हैं। पाई के पायोनियर्स की बात करें तो उनको भी इसका फायदा जरूर मिलेगा। इस प्रकार अमेरिका के चुनाव के परिणाम से भारत को तो फायदा है ही, परंतु पाई के पायोनियर्स को भी इसका फायदा जरूर मिलेगा। फिर भी ध्यान रखें, क्रिप्टो बाजार अस्थिर है। इस चुनाव के परिणाम के अलावा भी क्रिप्टो मार्केट कई अन्य कारकों से प्रभावित होते हैं, इसलिए निवेशकों को सावधानीपूर्वक निर्णय लेने चाहिए। हम किसी भी क्रिप्टो को खरीदने की या बेचने की सलाह नहीं देते। मित्रों, ब्रिक्स देशों के नए लॉन्च किए गए ब्रिक्स पे सिस्टम के सामने क्रिप्टो इंडस्ट्री में बहुत सारे पेमेंट सिस्टम है। खास करके क्रॉस बॉर्डर पेमेंट के लिए अमेरिका की रिपल लैब ने बनाया हुआ open source project XRP ledger नाम की ब्लॉकचेन है, जिसका नेटिव कॉइन XRP है। Pi network की तुलना इस XRP के साथ करें तो XRP में प्री माइंड कॉइन्स हैं और पाई में कॉइन्स का माइनिंग अभी चालू है। कोई भी व्यक्ति मोबाइल से पाई फ्री में बना सकता है। XRP में KYC सिस्टम नहीं है, जबकि पाई में उसका खुद का KYC सिस्टम है, जिसमें AI मशीन और मानव के स्वरूप में वैलिडेटर्स काम करते हैं, जो पाई को दूसरे सभी क्रिप्टो के मुकाबले खास बनाता है। तो KYC से ही पाई एक स्पेशल क्रिप्टो कॉइन है। XRP और पाई दोनों की टोटल सप्लाई 100 बिलियन है। उनमें से XRP का करंट सप्लाई 57 बिलियन है, मतलब ज़्यादा है। और कॉइन मार्केट कैप पर पाई का करंट सप्लाई सिर्फ 68 मिलियन दिखाई देता है। XRP की कीमत 0.53 डॉलर है, जबकि पाई की IOU की कीमत 50 डॉलर के आसपास है। तो इन कारणों से अभी पाई की जो IOU की कीमत है वो वास्तव में सही लग रही है। बाकी फाइनल प्राइस तो किसी एक्सचेंज पर लिस्टिंग होने पर ही पता चलेगी। कीमत जो भी हो, कीमत से डर नहीं लगता साहब, राजनीति से लगता है। भाई जितना जल्दी हो सके क्रिप्टो का स्वीकार करने में ही भलाई है। दिन दुगनी रात चौगनी भागती हुई टेक्नोलॉजी के साथ कदम मिलाकर दौड़ने में ही देश का फायदा जल्दी होगा। दुनिया में जीडीपी को लेकर आगे बढ़ना है तो ब्लॉकचेन की पटरी पर फाइनेंस की बुलेट ट्रेन अकल्पनीय तेजी से आगे बढ़ सकती है। देश में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में एक से एक नवयुवान योद्धा तैयार हैं। ब्लॉकचेन और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट के बड़े से बड़े प्रोजेक्ट भारत में बन सकते हैं, बन रहे हैं। तो इसी उम्मीद से वीडियो की समाप्ति करते हैं कि 6 नवंबर के अमेरिका के चुनाव के बाद क्रिप्टो जगत में नया सूरज उगेगा, जिससे भारत को और भारत के क्रिप्टो इंडस्ट्री से जुड़े हुए सभी लोगों को आशा की किरण दिखाई देगी। भविष्य सुनहरा होगा। ऐसे ही शुभ विचार को एक हकारात्मक दृष्टिकोण से और प्रसन्नता से फैलाते हुए वीडियो का समापन करते हैं। जय हिंद, जय भारत।